जब भी हम कोई अच्छा काम करते हैं उसके बदले में भगवान हमें और अच्छा देता है। ये दिखाने वाली the gift of the Wali Dad ये स्टोरी हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वालीदाद नाम का एक जो आदमी था वो घास काटने वाला था और एक झोपड़े में वो रहा करता था। एक छोटा सा गांव था, वहाँ पे वो रहता था। वो मॉर्निंग में सुबह सुबह बहुत जो जंगली घास होती है बड़ी बड़ी, वो काट के उसका बंडल बनाता था और मार्केट में जाके दोपहर में उसे बेच देता था। बेचने के बाद उसे हमेशा तीस पैसे इतना ही उसका अमाउंट मिलता था। और बाद में वो क्या करता था, दस इसमें से कॉइन्स जो है वो अपने खाने पीने के लिए यूज़ करता था, दस अपने क्लोथ्स के लिए और डेली नीड्स के लिए यूज़ करता था, और दस बची हुई जो पैसे थे वो एक मिट्टी के पौंड में रख के वो जहाँ सोता था उसके नीचे वो रख देता था। ऐसे बहुत दिनों तक चलता रहा। और फिर उसने देखा कि उसका जो वो मिट्टी वाला जो पौंड था, मतलब मटका था, वो पूरी तरह से भर चुका था। अब इस पैसे का क्या किया जाए, वो यही सोच रहा था। और फिर उसने ऐसे पाया कि ये तो भर चुका है और मैं क्या कर सकता हूँ, खाना पीना ये सारी की सारी जो मेरी डेली नीड्स है ये तो इसमें से मेरा जो काम है उसमें से पूरी हो रही है, लेकिन ये जो मैंने बचा हुआ, ये जो मेरे सेविंग है, ये क्या करूँ और इसको कहाँ पे मैं खर्चा करूँ। और फिर उसे ऐसे लगने लगा कि क्यों ना मैं इस जो बचे हुए जो पैसे हैं ये एक गोनी में भरता हूँ और वो गोनी जो है नेक्स्ट मॉर्निंग मॉर्निंग में वो एक ज्वेलरी शॉप में चला जाता है और वहाँ पे वो दे देता है और उसके बदले में एक गोल्ड का जो ब्रासलेट है वो ले लेता है। अब उसने क्या किया, वो ब्रासलेट ले लिया और जो हमेशा ट्रैवलिंग करने वाला जो मर्चेंट रहता है उसके यहाँ वो गया और उसे कहा कि देखो दुनिया में मुझे ना ऐसा एक आदमी बताओ, एक औरत बताओ कि जो नोबल है, बहुत नोबल है। तो वो बताता है कि यंग जो क्वीन है हमारी वो बहुत ही नोबल है और वो इस दिशा में जहाँ जर्नी कर रहा है तीन दिनों के बाद वहाँ वो विज़िट करने वाला है। और तो जो ब्रासलेट जो है वो दिखा के वो बोलता है कि ये काम करो, नेक्स्ट टाइम जब तुम उस रानी के यहाँ जाओगे तब ये ब्रासलेट क्या मेरी तरफ से उसे ऑफ़र दोगे, गिफ्ट के तौर पे दे दोगे और उसे कॉम्प्लीमेंट भी दे देना इसके बदले में। तो मर्चेंट है ना वो बहुत मतलब ये इतना गरीब आदमी, फटे टूटे कपड़े, ऐसा बूढ़ा सा एक घास काटने वाला आदमी और ये खैस्तान की रानी के लिए ये उपहार भेज रहा है। फिर भी वो मर्चेंट चला जाता है और वो जो है ना ये उपहार मतलब ब्रासलेट जो है, ये ब्रासलेट वो रानी को गिफ्ट कर देता है और बोलता है कि ये वालिदाद ने दिया हुआ है। रानी बोलती है वाह कितना सुंदर है, पर इसके बदले में मुझे भी तो रिटर्न गिफ्ट उन्हें देना चाहिए। तो एक काम करो कि एक कैमल ले लो और कैमल के ऊपर एक बहुत अच्छा सा सिल्क का कपड़ा डाल दो और वो उन्हें दे दो, गिफ्ट कर दे दे दो।
जब वो मर्चेंट फिर से वापस आ जाता है तो वापस आने के बाद वो बताता है कि ये भी रानी ने तुमको रिटर्न गिफ्ट दिया है। तो वो बोलता है ओ नो, या नहीं नहीं, मैं इसका क्या करूँगा। तो मर्चेंट बोलता है भाई तुम्हें रिटर्न गिफ्ट दिया है, इसके बारे में तुम ही सोचो, आ, मैं क्या इसके बारे में बताऊँ। तब वो सोचता है और वो फिर सोचने के बाद वो बोलता है कि एक काम करो, अब मुझे बताओ कि यहाँ पे जो नोबलेस्ट मैन कौन है अपने दुनिया का। तो वो बोलता है अरे भाई नेकाबाद का जो यंग किंग है वो सबसे नोबलेस्ट है, तो और उसके यहाँ वेस्ट दिशा में वो रहता है। तीन दिन के बाद मैं वो जर्नी करता हूँ तो वहाँ पे मैं विज़िट करने जाना जा रहा हूँ। तो ये बोलता है कि एक काम करो, जब तुम वहाँ पे जाओगे तो मेरी तरफ से मैं मैं, मैं उन्हें दे रहा हूँ और उन्हें कॉम्प्लीमेंट की तरफ से ये सारी चीज़ें वहाँ पे दे दो करके। तो मर्चेंट जो है वो बहुत ही ये हो जाता है कि ये क्या चालू है। फिर भी वो बेचारा जब नेका नेकाबाद के यहाँ किंग के यहाँ जाता है तो वो जो सिल्क जो रानी ने भेजे हुए हैं सारे के सारे जो है वो उसको दे देता है। तो अब रिटर्न गिफ्ट तो देना ही पड़ेगा, तो वो उसे हॉर्सेस दे देता है। अब बारह हॉर्सेस लेके ये यहाँ पे फिर से वापस आ जाता है वालिदाद के यहाँ। वालिदाद बोलता है अरे बाप रे, ये क्या हो रहा है, मैं एक चीज़ रिटर्न करता, एक चीज़ देता हूँ तो उसके बदले में मुझे और रिटर्न मिल रही है गिफ्ट। एक काम करते हैं, अब ये हॉर्सेज जो है ना, ये फिर से तुम क्या करो, वो खैस्तान की जो क्वीन है उसके यहाँ जाके दे दो दस और दो तुम तुम्हारे लिए रख दो। अब मर्चेंट मन ही मन सोचता है ये तो बड़ी गमतीदार बात है कि ये ऐसे कर रहा है करके। फिर भी वो जाता है और क्वीन के पैलेस में जाके वो सारे के सारे हॉर्सेस वो उसे दे देता है और वो तारीफ भी करता है। रानी बड़ी अचंभित हो जाती है कि ये क्या हो रहा है, हर बार एक नया नया गिफ्ट भेजने वाला ये जो वालिदाद है इसे तो मिलना ही पड़ेगा, और उसने कभी इसके बारे में सुना भी नहीं था, फिर भी ये मुझे इतने सारे महंगे महंगे गिफ्ट क्यों भेज रहा है और ये ऐसे क्यों कर रहा है। तो मिनिस्टर बोलता है कि एक काम करो ना, आप उनसे भी ज़्यादा रिच जो गिफ्ट है वो उनके लिए भेजो। तो अब इसके बदले में वो क्या कर देता है कि दस म्यूल जो होते हैं घोड़े, जो एक अलग किस्म की जाती है, उसको सिल्वर, उनके यहाँ पे सिल्वर की लदी हुई आ, मतलब एक बॉक्स में दस के दस घोड़ों को भेज, मतलब वो मूल्स को भेजा जाता है। अब वालिदाद को जब ये मिलता है, अरे बाबा मैं बुढ़ा आदमी हो गया, अरे मेरे पे तरस खाओ या ये मैं क्या करूँगा इसको लेके, एक काम करो दो म्यूल्स है और सिल्वर के साथ तुम ले लो और बाकी के जो है ना नेकाबाद का जो राजा है उसे दे दो।
हाँ, मर्चेंट मन ही मन सोचता रहता है कि ये क्या हो रहा है, ये इंसान हमेशा अपने पास मिलने वाली चीज़ें लोगों को गिफ्ट करना रहा है, उन दोनों को ही कर रहा है। अब यहाँ पे जब देने के बाद वो देखता है कि इतना सारा सिल्वर और इतने सारे अच्छे क्वालिटी के म्यूल्स मुझे दे रहे हैं, तो मिनिस्टर उसे मतलब राजा मिनिस्टर को बोलता है एडवाइस करो अब इसके बदले में क्या करूँ करके। तो वो बोलता है देखो इसका मतलब यही है कि वालिदाद नाम का जो अभी आदमी है वो बहुत ही बहुत ही अच्छा दिल का आदमी है। तो आप अभी उसे एक काम कीजिए, आप है ना गोल्डन के एंकल्स वाले जो कैमल होते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं एनिमेशन में आप कैसे एंकल्स होते हैं, तो ये आप भेज दीजिए। और ट्वेंटी एलिफेंट्स है, ट्वेंटी हॉर्सेस भी है, और ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना गोल्डन सीट के साथ ये इनके एक ट्वेंटी सर्वेंट्स भी अब देख रेख करने के लिए क्या कर दीजिए, आप भेज दीजिए। अब वालिदात तो रहता झोपड़े में है और ये सारी चीज़ें झोपड़े में कैसे आएगी। जब वो वालिदात जो है एक घास काटने वाला आदमी ये सारी चीज़ें ये इसके चल के नसीब में आ रही है, लेकिन ये बोल रहा है कि ये क्या हो रहा है। अब एक काम करो, जो भी दिया है इसमें से दो दो चीज़ें तुम अपने पास रखो और बाकी की सारी चीज़ें जो रानी है खाइस्तान की उसे दे दो। अरे बाबा वालिदाद ये क्या हो रहा है, मैं फिर से जाऊंगा, किस मुंह से जाऊंगा, ये सारी चीज़ें मेरे लिए बहुत हार्ड हो रही है। पर वालिदाद कितना बोलता है तो जाना ही पड़ता है। अब इस टाइम में जब वो फिर से वालिदाद का गिफ्ट लेके चला जाता है तो रानी जो है ना, ये रानी अब मिनिस्टर की तरफ फिर से देख के उठी है, भाई इस बार तो सबसे महंगे महंगे गिफ्ट लेके आया है, तो क्या करें। तो एक काम कर लीजिए, बोले अभी इस गिफ्ट देने वाले आदमी बहुत अच्छा दिल का आदमी है, इससे शादी कर लीजिए, जाने दीजिए, ये बहुत गिफ्ट दे रहा है, कोई मतलब ही नहीं है, शादी कर लीजिए। तो पहले मिलना तो पड़ेगा ना। तो रानी एक काम करती है कि बड़ा सा कारवां निकालो जिसमें हॉर्सेस भी हो, कैमल भी हो, एलिफेंट भी हो, और इनके साथ अब वो निकले पड़ेगी और वालिदाद के साथ शादी करने के लिए। मर्चेंट भी है और रानी भी है, सारे वो उनके जो घोड़े हैं, गाड़ी है सब। अब ये कारवां एक जगह पे रुक जाता है और मर्चेंट को बोला जाता है कि भाई तुम जा जाओ आगे जाके ना वालिदाद को जाके एक, एक मैसेज भेज दो कि रानी आ रही है तुमसे शादी करने के लिए। जब ये उसे बात पता चल जाती तो वो तो एक गरीब बूढ़ा सा आदमी है, उसने ज़िंदगी में कभी ऐसी चीज़ें सोची भी नहीं थी और वो तो अपने पास ये रख नहीं सकता है, ये मैंने क्या कर डाला, ये मैंने कितनी मूर्खता की है कि अब मेरे मुझे खुद के ऊपर मुझे शर्म आ रही कि रानी को मुझे मिलने मिलने के लिए यहाँ आना पड़ रहा है। वो मन ही मन ये सोच रही कि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, वो मुझसे शादी करना चाहती है। नहीं नहीं नहीं, ये कारवा को भेज दो भाई, कुछ भी करके पीछे भेज दो करके बोला। अब ये जो है, ये मर्चेंट निकल पड़ा नेक्स्ट मॉर्निंग में जब ये उठा, अब यहाँ से निकल जाना ही उचित उसने समझा, क्योंकि ये तो दिन ब दिन बहुत मुसीबत आ रही थी और उसने अपनी छोटी सी झोपड़ी को गुड बाय बोला कि मैं तुम्हारे अंदर भी नहीं रह सकता हूँ, अब ये प्लेस पता चल गई है मर्चेंट को भी और ये रानी भी जल्दी आ जाएगी, मैं किस मुँह से अपना ये चेहरा उन्हें दिखाऊँगा। और वो जल जैसे जा रहा होता है तब उसे आवाज़ आती है, दो हेवनली जो परी होती है उनकी, वालिदाद ये कहाँ क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो? और वो ब्यूटीफुल परी जो है ये इसके सामने आ जाती है। सामने आ जाने के बाद वो पहचान लेता है कि ये परी है और मैं एक बूढ़ा सा आदमी हूँ। वो तुरंत बोल देता है कि मैं एक पागल इंसान हूँ और मैं बूढ़ा इंसान हूँ, मैं क्या करूँ, मैं किस मुँह से उन्हें अपना चेहरा दिखाऊँ, ये पागलपंती मैंने जो की है इसके लिए मैं अब किसी को मुँह नहीं दिखा सकता हूँ। तो वो बोलते कौन बोलता है कि आपने पागलपंती की है, आपका तो देखिए आपका मन बहुत साफ सुथरा है, क्या करूँ इस साफ सुथरे मन का, मेरा कपड़े तो। तभी वो परी उसे टच करती है उसके शोल्डर को और वो एक राजा की तरह एक अच्छे से कपड़े उसके हो जाते हैं, उसका जो फटाफटे कपड़े हैं वो भी निकल जाते हैं, वो गंदे से उसके गले में अच्छे से ज्वेल जो ज्वेलरी होती है वो आ जाती है, उसके सर पे एक बहुत अच्छे से राजा की तरह मुकुट आ जाता है, उसके जो घास काटने का जो यंत्र होता है वो गायब हो जाता है और उसकी जगह पे तलवार आ जाती है और एक बहुत अच्छा फाइन और सुंदर आदमी दिखाई देने लगता था वालिदाद। अब वालिदाद सोचता है कि मैं तो अच्छा हो गया, लेकिन मेरी मेरी झोपड़ी है, तो झोपड़ी के जगह पे वो जब देखता है तो उसे पता चलता है कि वहाँ पे जहाँ पे वो सनराइजिंग कर देखता था वहाँ तक इतना बड़ा सा उसका महल वहाँ पे आ चुका है और झोपड़ी चली जा चुकी है। वो जब महल के अंदर भीतर जाने की कोशिश करता है तब उसे बहुत सारे सर्वेंट्स दिख जाते हैं जो उसे सलाम करते हैं और बड़ी ही अदब से वो अंदर जाता है। बहुत सारे गार्ड्स मिलते हैं, बहुत सारे लोग उसके हाथ के नीचे काम करने वाले दिखते हैं, बहुत सारे विजिटर्स हैं जो आने जाने के लिए वहाँ पे बेकरार है और उनका स्वागत करने के लिए ये महल रेडी है। वो इमेजिन भी नहीं कर सकता है वो कितना रिच बन चुका था, कितनी सारी रूम्स उसके पैलेस में थी, ये सारी चीज़ें थी। तभी सर्वेंट जो जो से दोनों दिशा से भाग भाग के आते हैं और बोलते हैं कि कारवा आ रहा है इस राजा साहब ईस्ट दिशा से, और दूसरा वाला भी नौकर आके बोलता है कि वेस्ट दिशा से भी तो एक कारवा आ रहा है, अब क्या करें, ईस्ट और वेस्ट दोनों से आ रहा है। अब वालिदाद ये सोचता है कि इस बार मैं क्या करूं, और वो जल्दी जल्दी एकदम उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, जोर जोर से भाग भाग के वो क्या करेगा। दोनों दिशा से जो आ रहा है, एक दिशा से रानी आ रही है, एक दिशा से राजा आ रहा है, ईस्ट से रानी आ रही है, वेस्ट से राजा आ रहा है, और दोनों अपने घोड़ों के साथ अच्छे अच्छे एलिफेंट के साथ अपने अपने जो नौकर है उनके साथ आ रहा है। तब सबसे पहले वो रानी से मिलता है और रानी को बताता है कि मैं वालिदाद हूँ। और रानी बोलती है, मैं बहुत दिनों से आपसे मिलने के लिए बेकरार थी, लेकिन वो जो वहाँ पे खड़े हुए जो किंग है, क्या मैं जान सकती हूँ वो कौन है? वो बोलता है कि क्यों नहीं, ये नेकाबाद के राजा है, प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी, थोड़ा एक मिनट दे दीजिए मुझे, मैं मैं अब भी उन उनसे भी मिल के आता हूँ। और वो किंग की तरफ चले जाते हैं और वहाँ पे वो जाने के बाद नमस्कार बोलते हैं और बोलते हैं, किंग बोलता है कि तो तुम ही हो वालिदाद जो मुझे बहुत बेहतरीन से गिफ्ट भेजा करता था, लेकिन वो जो सुंदर सी रानी वहाँ पे खड़ी है, क्या मैं जान सकता हूँ वो कौन है? तो ये बता है कि ये क्वीन है ना, खालिस्तान की क्वीन है मैजेस्टी, चलिए मैं आपको मिलवा देता हूँ उनसे। और वो नेकाबाद के किंग के साथ जो खलिस्तान की जो रानी है इनकी मुलाकात करा देता है। पहली नज़र में वो दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ जाते हैं और वालिदाद पीछे खड़ा हुआ ये सारी चीज़ें देख लेता है। थोड़े ही दिनों के अंदर इन दोनों का शादी हो जाती है। उसी के पैलेस में, वालिदाद के पैलेस में ही ये शादी हो जाती है। सेलिब्रेशन बहुत दिनों तक चालू रहता है और ये सब वालिदाद बड़ी ही अच्छी हंसी मजाक से अपने गेस्ट के साथ अच्छे से सफ़र करता है, मतलब वो सफ़र नहीं करता है, वह अपनी सेवा देता है। और नेक्स्ट मॉर्निंग में जब वो उठ जाता है, अब वो चले गए हैं, राजा रानी शादी करके अपने घर में चले गए हैं, तब वो बाहर आके बोलता है मैं अब इस रहा यहाँ पे रह के क्या करूँ, मेरी ज़िंदगी का मकसद तो पूरा हो गया। और जैसे वो जा रहा होता है वैसे उसे फिर से एक आवाज़ आती है, वालिदाद कहाँ जा रहे हो तुम? और वो जो दो हेवनली परी थी वो फिर से उसके सामने आ जाती है। अब दोनों आ जाने के बाद वो बोलता है कि क्या मैं अब फिर से तुम्हें बताऊं कि मैं स्टूपिड आदमी, एक बूढ़ा सा आदमी, अब मेरी ज़िंदगी का एक जो मकसद था वो भी मैं पूरा कर चुका हूँ, अब मेरे पास सब है लेकिन फिर भी मैं खुश नहीं हूँ। तो परी बोलती है अच्छा ठीक है, मैं जान चुकी हूँ कि तुम्हारे मन में क्या चालू है। और वो उसे फिर से टच करती है उसके शोल्डर को, और वो पहले वाली जो घास काटने वाला जो वालिदाद था वो फिर से वैसे के वैसे बन जाता है और वो उसकी ज़िंदगी वो पहले से जैसे ही जीने लग जाता है। वो जैसे पहले घास काट के अपनी ज़िंदगी बसर करता था वैसे उसका पैलेस गायब हो जाता है, उसकी जगह पे वो पुराना सा हट आ जाता है और वो बाद में कभी अपनी ज़िंदगी में उन दोनों के बारे में नहीं सोचता है कि किसी को गिफ्ट दिया जाए। तो कभी-कभी ऐसे भी हो जाता है। आपने मेरे वीडियो को देखा है, इस चैनल को देखा है, प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।